आप सभी ने आजकल एक बीमारी का नाम ज़रूर सुना होगा, थायराइड। लेकिन ये थायराइड है क्या? आज हम इसी बीमारी पर चर्चा करेंगे। thyroid kya hai, थायराइड कैसे होता है, इसके लक्षण क्या हैं और अगर इसकी कोई घरेलू चिकित्सा है तो वो क्या है। सबसे पहले जान लेते हैं थायराइड है क्या। थायराइड गर्दन के निचले हिस्से में स्थित एक तितली के आकार की ग्रंथि है। ये टी थ्री और टी फोर हार्मोन को स्रावित करता है। इसे थायराइड हार्मोन कहते हैं। यह हार्मोन शरीर की अनेक गतिविधियों को नियंत्रित करता है, जिसमें दिल की धड़कन और कैलोरी की खपत को कंट्रोल करना शामिल है। जब थायराइड ग्रंथि ज़रूरत से कम या ज़्यादा मात्रा में हार्मोन का निर्माण करने लगती है तो ये थायराइड से जुड़ी समस्याएं पैदा कर देती है। आखिर ये थायराइड होता कैसे है? अत्यधिक सोया प्रोटीन, कैप्सूल और पाउडर का सेवन करने से कुछ खास तरह की दवाओं का साइड इफेक्ट होता है, जिस वजह से भी थायराइड की समस्या हो सकती है। अधिक तनाव की वजह से, आयोडीन की कमी या अधिकता के कारण, शराब और सिगरेट का सेवन करने से, आनुवांशिकी भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। प्रेगनेंसी की वजह से भी थायराइड की समस्या हो सकती है। बात करते हैं थायराइड के लक्षणों की। सामान्यतः थायराइड दो प्रकार का होता है, एक हाइपरथायराइडिज्म और दूसरा hypothyroidism. इन दोनों के लक्षणों में थोड़ी सी भिन्नता भी पाई जाती है। पहले जानते हैं हाइपरथायराइडिज्म के लक्षण। इसमें वजन कम होना, घबराहट होना, मूड बदलना, घेंगा, सांस फूलना, गर्मी लगना, नींद कम आना, चिंता और परेशानी होना, दिल की धड़कन तेज होना, अधिक प्यास लगना, आंखों में लालपन और सूखापन होना। इसके अलावा hypothyroidism के लक्षणों की बात करें तो इसमें वजन बढ़ जाता है, थकान महसूस होती है, बालों का झड़ना, अधिक ठंड लगना, डिप्रेशन, गला बैठना, मानसिक तनाव का होना, मांसपेशियों में अकड़न, नाखून और बालों का कमज़ोर होना, त्वचा का रूखा और कमज़ोर होना, ये सभी hypothyroidism के लक्षण हैं। थायराइड की बीमारी का पता कैसे लगाया जाता है? इसका पता कुछ टेस्ट से आप लगा सकते हैं। ब्लड टेस्ट करके टी एस एच यानी कि टी थ्री और टी फोर हार्मोन के स्तर की पुष्टि करके आप इसका पता लगा सकते हैं। ग्रंथि पर किसी असामान्य गांठ की बायोप्सी से, नेत्र परीक्षण से और थायराइड ग्रंथि का अल्ट्रासाउंड करने से भी इसका पता लगाया जा सकता है। थायराइड की चिकित्सा की बात करें तो इसमें जो सबसे मुख्य कारण है वो है नमक। आजकल हम बाज़ार से आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल करते हैं। वो नमक चाहे किसी भी कंपनी का हो, लेकिन अगर नमक में तय मात्रा से ज़्यादा आयोडीन हमारे शरीर में जाती है तो वो हमारे शरीर में कई तरह की बीमारियां पैदा कर देती है, जिनमें से एक है थायराइड। ऐसी ही एक दूसरी बीमारी है नपुंसकता की बीमारी। ये बीमारियां अधिकतर आयोडीन की अधिकता के कारण होने वाली बीमारियों में से एक है।
आजकल जो थायराइड होने का मुख्य कारण सामने आ रहा है वो है आयोडीन की अधिकता। जितना आयोडीन हमारे शरीर को चाहिए होता है उतना आयोडीन हमें दालों से, सब्जियों से, हरी पत्तेदार सब्जियों से या अन्य दिनचर्या में खाई जाने वाली चीज़ों से हमारे शरीर को वो प्राप्त हो जाता है। लेकिन जब हम आयोडीन युक्त नमक खाकर तय मात्रा से अधिक आयोडीन अपने शरीर में पहुंचाते हैं तो वो हमारे शरीर में मुख्य बीमारियों का कारण बन जाता है। चिकित्सा की बात कर रहे हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहला काम ये करना है कि अपना नमक बदल देना है। अगर आप अपने भोजन में आयोडीन युक्त नमक इस्तेमाल करते हैं तो उसको छोड़कर सेंधा नमक बाज़ार से ले आइए। सेंधा नमक के बड़े-बड़े पत्थर आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, उन पत्थरों को ले आइए। उसमें से जितना नमक आपको चाहिए उतना पत्थर तोड़ लीजिए, उसको पीस लीजिए या क्रिस्टल फॉर्म में रख लीजिए और उसको सब्ज़ी बनाने में इस्तेमाल कीजिए। सब्ज़ी है, दाल है, सलाद है, इन सभी चीज़ों में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर कहीं पर आप सलाद का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर छाछ, मट्ठा, दही को खा रहे हैं तो उसमें आप काले नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी चिकित्सा हम हरे धनिए से कर सकते हैं। आप घरों में जो सब्ज़ी बनाते हैं उसमें हरे धनिया की पत्तियां डालते हैं, वो हरे धनिया की पत्तियां थायराइड की सबसे अच्छी औषधि होती हैं। इसके लिए आपको हरा धनिया लेना है, उसको सिलबट्टे पर या मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर उसकी चटनी बना लेनी है। उसमें नमक, मिर्च या अन्य कोई चीज़ नहीं मिक्स करनी है। वो एक चम्मच चटनी आपको एक ग्लास हल्के गुनगुने या सादे पानी में मिलाकर पीना है और नियमित रूप से ऐसा करना है, सुबह के समय ऐसा करना है। और अगर ऐसा प्रयोग आप करते हैं और थायराइड आपकी अभी शुरुआत हुई है तो ये आप मान के चलिए तीन से छः महीनों में आपकी जो थायराइड है वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। जब बाज़ार में हरा धनिया आपको नहीं मिलेगा तो आप क्या करेंगे? उस स्थिति में आप बाज़ार से सूखा धनिया ले आइए। वो जो गोल गोल धनिए के बीज होते हैं वो धनिया आप बाज़ार से ले आइए। उस धनिए को आप पी चाहें तो पीस लें, नहीं तो आप साबित धनिया रख सकते हैं। रात को एक गिलास पानी में एक चम्मच धनिया भिगोकर सो जाइए। सुबह उठते ही वो धनिया चबाकर खा लीजिए, साथ ही वो गिलास पानी आप पी लीजिए। धनिया अगर चबाकर ना खा पाएँ तो उसको कूट कर किसी चटनी में या किसी और चीज़ में मिलाकर भी आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से तीन से छः महीने में अगर आपकी थायराइड नहीं है तो तीन से छः महीने में उसका रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अगर थायराइड पुरानी है तो इसका रिज़ल्ट हो सकता है थोड़ा समय ले, लेकिन ये उपाय आपके शरीर से थायराइड की इस अधिकता या निम्नता को संतुलित कर देगा। थायराइड की बीमारी आपके शरीर से दूर भाग जाएगी। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके बहुत काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।